Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे apc workbook class 5 hindi का chapter 12 guru aur chela। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो chapter 12 है guru aur chela। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। घूमते घूमते guru aur chela कहाँ पहुँचे? तो घूमते घूमते guru aur chela अंधेरी नगरी में पहुँच गए। ग्वालिन ने नगर के बारे में क्या बताया? तो ग्वालिन ने बताया कि यह अंधेरी नगरी है और इसका राजा बिल्कुल मूर्ख है। क्या सोचकर गुरु नगर में नहीं रहना चाहते थे? तो उस नगरी का राजा मूर्ख था और सभी चीज़ों का दाम एक टका था, इसलिए गुरुजी ने सोचा कि ऐसी नगरी में रहना ठीक नहीं है। चेला क्यों नगर में ही रह गया? क्योंकि अंधेर नगरी में सभी चीज़ टके सेर मिलती थी, इसलिए चेला वहीं रह गया। बरसात होने से क्या हुआ? तो बरसात होने से दीवार टूट गई। कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। गुरु ने कहा, जान देना नहीं है, मुसीबत मुझे मोल लेना नहीं है, ना जाने कि अंधेर हो कौन क्षण में, यहाँ ठीक रहना समझता ना मन में। बरसता था पानी, चमकती थी बिजली, थी बरसात आई दमकती थी बिजली, गरजते थे बादल झमकती थी बिजली, थी बरसात गहरी धमकती थी बिजली। चले संतरी ढूंढने मोटी गर्दन, मिला चेला खाता था हलवा दनादन। कहा संतरी ने, चले आप फौरन, महाराज ने भेजा न्योता इसी क्षण। चढ़ेगा जो फांसी मुहूर्त है ऐसी, ना ऐसी मुहूर्त बनी बढ़िया जैसी। वह राजा नहीं चक्रवर्ती बनेगा, यह संसार का छत्र उस पर तनेगा। ठीक है, नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ लिखिए। अर्थ लिखना है। देखिए धेला, धेला का क्या अर्थ होता है? दलाली। रेल पेला यानी कि भर, भरमार। ठीक है, कज़ा कड़ी हार, हिम्मत बढ़िया तरकीब, दनादन यानी कि लगातार, डगड़ी छोटी टोकरी, खता अपराध, गफलत बेपरवाही, बिरानी उजाड़, झमेला झगड़ा। ठीक है, नीचे दिए गए शब्दों के शुद्ध रूप लिखिए। अब देखिए शुद्ध रूप लिखना है। भग, भग का होता है अर्थ होता है, शुद्ध रूप अगर लिखते हैं तो होता है सृष्टि, बिरानी का बिरयानी और छन का छन, ये वाला, मुहूर्त का मुहूर्त, इस तरह से लिखेंगे। या आप भग का भग भी लिख सकते हैं, ऐसे भग गौ। ठीक है, और नीचे दिए गए शब्दों के तुक वाले दो दो शब्द कविता में से ढूंढ कर लिखिए। तुक वाले शब्द आपको कविता से ढूंढना है, ठीक है। आप कविता से ढूंढ के लिखेंगे। मैंने इस तरह से लिख दिया है, तो आप पहले कविता पढ़ेंगे अच्छे से और इसमें देखेंगे कि कौन कौन सा तुक वाला शब्द है। तो चेला का है जैसे है, ठेला भी होगा, मेला भी होगा। राजा का बाजा खाजा, बढ़ाओ चढ़ाओ मढ़ाओ, नगरी का डगरी गगरी, चमकती दमकती महकती, सज़ा का मज़ा और अजा। ठीक है, guru aur chela कविता को संवाद रूप में लिखिए। तो देखिए, एक गुरु और उसका चेला घूमते घूमते एक नगर में पहुंचते हैं। उन्हें सामने से एक ग्वालिन आती दिखाई देती है। गुरु, ग्वालिन बहन। गुरु कहता है, ग्वालिन बहन, यह कौन सी नगरी है और यहाँ का राजा कौन है? तो ग्वालिन बोलती है, महाराज पंडित, यह अंधेर नगरी है। फिर गुरु बोलता है चेले से, यह अंधेर नगरी है और यहाँ रहना ठीक नहीं है। चेला बोलता है, चेला नहीं माना, वह वहीं रह गया। उसने कहा, यहाँ सब टके सेर मिलता है। गुरु आगे चल देते हैं, चेला उसी नगर में रह जाता है। चेला दुकानदार से पूछता है, यहाँ सब टके सेर मिलता है, चाहे रबड़ी हो या खीरा। स्वागत, वाह मज़ा आ गया, अब तो मैं खूब माल उड़ाऊंगा, चेला बोलता है। ठीक है, तो एक रोज भारी वर्षा के कारण महल की दीवार गिर पड़ती है। राजा अपने संतरी को लेकर वहाँ पहुँचता है। अब राजा बोलता है, राजा बोलता है कि यह दीवार कैसे गिरा? संतरी बोलता है कि दीवार कमज़ोर बनी थी, मोटी और घनी नहीं। राजा बोला, राजा ने आदेश दिया, कारीगर को सजा दो। कारीगर कारीगर ने कहा, इसमें मेरी गलती नहीं है, गलती तो भिस्ती की है, उसी की वजह से दीवार गिरी है। फिर राजा बोलता है कि राजा ने भिस्ती को फांसी पर चढ़ाने का हुक्म दिया। अब भिस्ती भिस्ती ने कहा, इसमें मेरी गलती नहीं है, बल्कि मसक बनाने वाले की गलती है। राजा बोलता है, मसक व, मसक बुल मल मसक वाले को बुलाया जाए। ठीक है, तो मसक बनाने वाला आता है। फिर वो बोलता है कि इसमें मेरी गलती नहीं है, बल्कि मंत्री की गलती है। राजा बोलता है, राजा ने मंत्री को फांसी पर चढ़ाने का आदेश दिया। अब मंत्री आता है, राजा उसे फांसी पर चढ़ाने का हुक्म देता है। ठीक है, जल्लाद, तो जल्लाद आया और मंत्री को फांसी पर चढ़ाने के लिए चला, लेकिन मंत्री काफ़ी दुबला पतला था और उसके गर्दन भी पतले थे। फिर राजा, किसी मोटी गर्दन वाले को पकड़ कर लाओ। संतरी घोड़े दौड़ाते हुए जाता है, हलवा खा खा कर मोटे हो गए चेले को पकड़ कर लाते हैं। राजा उसे फांसी पर चढ़ाने का हुक्म देते हैं।
चेला घबरा कर बोलता है, महाराज मेरी क्या गलती है? राजा बोलता है कि राजा ने कहा, ठीक है, राजा ने कहा कि ज़्यादा बकबक मत करो। चेला रोते हुए बोलता है, मुझे फांसी पर चढ़ाने से पहले मेरे गुरु के दर्शन कराओ। गुरुजी आते हैं। चेले की सारी बात सुनकर उसके कान में कुछ फुसफुसाते हैं। दोनों आपस में झगड़ने लगते हैं। गुरु गुरु बोलता है कि मैं फांसी पर चढ़ूंगा। चेला बोलता है मैं फांसी पर चढ़ूंगा। राजा, क्या माजरा है, तुम दोनों आपस में झगड़ क्यों रहे हो? गुरु बोलता है, यह फांसी पर चढ़ने का शुभ मुहूर्त है। इस मुहूर्त में जो फांसी पर चढ़ेगा वह नहीं, वह राजा नहीं, चक्रवर्ती बनेगा। उसके सिर पर पूरे संसार का ताज होगा। राजा, अगर यह बात सच है तो मैं स्वयं इसी क्षण फांसी पर चढ़ूंगा। जल्लाद से मुझे फांसी पर चढ़ाया जाए। राजा बोलता है, ठीक है, तो अनबुझ राजा के मरने पर सारी प्रजा खुश होती है। ठीक है, तो राजा के कैसा था? बेवकूफ़ राजा था, तो वो मर गया तो सारी प्रजा खुश हो गई। ठीक है, उसके बाद है कि अंधेर नगरी में हर चीज़ टके सिर मिलती थी। क्या ऐसा आपके शहर में भी संभव है? बाजार में बिकने वाली चीज़ आपको सही दाम और सही मात्रा में उपलब्ध हो, इसके लिए सरकार ने माप और तौल विभाग बनाया है। इस विज्ञापन को देखिए और बताइए। वाजिब वज़न, सही मूल्य, उत्तम गुणवत्ता। हर ग्राहक का अधिकार। प्रत्येक पैकर, निर्माता तथा आयातक को माप एवं तोल विभाग में पंजीकृत होना चाहिए। दिवाली में यह अवश्य सुनिश्चित कर लें कि प्रत्येक पैकेज, चाहे वह कोई उपहार अथवा मिठाइयों का डिब्बा हो, उस पर निम्नलिखित आवश्यक उद्घोषणाओं का उल्लेख किया गया है। निर्माता, पैकर, आयातक का नाम एवं पता। डिब्बा में बंद उत्पादों को जातिगत अथवा साधारण नाम, बंद उत्पादों की शुद्ध मात्रा, उस महीना एवं वर्ष का नाम जिसमें संबंधित उत्पाद का निर्माण अथवा उसे प्री पैक्ड किया गया हो। अधिकतम खुदरा मूल्य सभी करों सहित डिब्बा बंद उत्पाद नियमों में निर्दिष्ट की गई इस प्रकार की अन्य कोई जानकारी। ग्राहक यह अवश्य देख लें कि दुकानदार मिठाइयों के डिब्बे का वज़न मिठाई तोलने से पहले अलग से करता है। माप एवं तोल विभाग, ये सारा चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन है कि हर ग्राहक का क्या अधिकार है? क्या अधिकार है? तो वाजिब वज़न, सही मूल्य, उत्तम गुणवत्ता, यही अधिकार है। उपहार अथवा मिठाई के डिब्बों पर क्या क्या लिखा होना चाहिए? तो निर्माता का नाम एवं पता, उत्पादों का जातिगत अथवा साधारण नाम, उत्पाद का निर्माण का महीना और वर्ष, अधिकतम खुदरा मूल्य, बंद उत्पादों की शुद्ध मात्रा, उत्पादों की अन्य प्रकार की जानकारी, ये सब लिखा होना चाहिए। ग्राहकों को मिठाई के डिब्बों की तोल संबंधी किस बात का ध्यान रखना चाहिए?
तो ग्राहक यह अवश्य देख लें कि दुकानदार मिठाइयों के डिब्बे का वज़न मिठाई तोलने से पहले अलग से करता है, ठीक है, ये अवश्य देख लें। उसके बाद है बिना जड़ का पेड़। तो बिना जड़ का पेड़ कहानी आपने पढ़ी। नीचे दी गई चित्रकथा इसी कहानी पर आधारित है। अपने शब्दों में चित्रकथा पूरी कीजिए, ठीक है। अब बिना जड़ का पेड़ ये कहानी है जो आपने पढ़ी होगी। अब यहाँ पर पिक्चर दिया हुआ है, अब इसके अकॉर्डिंग आपको ये कहानी पूरा करना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि महाराज मैं डैश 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 हूँ, क्या नाम है इसका, और डैश उगाता हूँ, पहले मुझे कोई यह बताए कि डैश क्या होना चाहिए। ये सब आप खुद सोचेंगे और ख़ुद बनाएंगे, ठीक है। ये है, और उसके बाद यहाँ पर ये भी है, तो आप अपने बुक में देखेंगे और ये कहानी को आप कंप्लीट करेंगे। गोनू झा निश्चित होकर सो जाते हैं। ये कौन है? गोनू झा। तो गोनू झा की बहुत सारी कहानियाँ हैं जो बहुत ही दिलचस्प है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है, और इसे आप ज़रूर बनाएं, ठीक है। और ये कहानी ख़त्म, छोटा सा कहानी है। गोनू झा तुम पुरस्कार के हकदार हो, ठीक है। तो इस पे आप कहानी बना सकते हैं कि क्या होना चाहिए, तो ये आपको खुद बनाना है। तो आपका वर्कबुक कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो तो NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.